इंडिया से महिलाओं को विदेशों में नौकरी के लिए बहुत से ऐसे धोखाधड़ी किया जा रहा है। अगर महिलाओं को विदेशों में नौकरी करने के लिए जाना है तो इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहें। Dubai, Qatar, Oman, Bahrain, Malaysia, Thailand जैसे देशों में इंडियन महिलाएँ नौकरी करने के लिए जा रही हैं। उन्हें 20 से तीस हजार नॉर्मल पैसे मिल रहा है, जबकि पचास हजार तक उन्हें, जबकि पचास हजार से एक लाख तक सैलरी भी मिल रहा है। क्या आप जानते हैं कि इंडिया से जाने के बाद में उनके साथ धोखाधड़ी भी हो रहा है? तो आप बिल्कुल इस वीडियो में जानने वाले हैं। इंडिया से कई देशों में कई महिलाएँ कई महिलाएँ नौकरानी के लिए तो कई ऐसे, कई सेक्टर में महिलाएँ नौकरी करने के लिए जा रही है। बहुत से ऐसे सेक्टर में जैसे telecom company, supermarket, mall, manufacturing या नौकरानी के काम के लिए जा रही है। लेकिन अभी हाल ही में एक न्यूज आया जिसमें बताया गया है अभी चौवन महिलाएँ को मलेशिया में बेचा गया है। उन लोग सभी लोगों को मैन्युफैक्चरिंग कंपनी पैकिंग में बताया गया था और उनकी सैलरी पैंतीस हजार रुपये बताया गया था। इसमें ज्यादातर महिलाएँ उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार और पश्चिम बंगाल की है। ये सब महिलाएँ मलेशिया में नौकरी करने के लिए गई थी, लेकिन वहां पर जाने के बाद में उनसे देह व्यापार कराया जा रहा है, मतलब कि उनसे गलत धंधे में डाला गया है और उनसे गलत धंधा कराया जा रहा है। उन लोगों को जबरदस्ती वहां रखा जा रहा है, न उनके पास फोन करने के लिए कोई मोबाइल छोड़ा जा रहा है और न ही बाहर निकलने दिया जा रहा है। उन लोगों के साथ जबरदस्ती और बदसलूकी भी किया जा रहा है, यहाँ तक कि खाना समय पर न देना, मारपीट करना और सैलरी बिल्कुल नहीं दिया जा रहा है। महिलाओं को अधिकतर जाल में फंसाने के लिए लोग दुबई से लेकर के मलेशिया तक भेज रहे हैं। इससे पहले दुबई में कई ऐसे मामले सामने आ चुका है। अगर कोई भी महिलाएँ अगर विदेशों में नौकरी करने के लिए जा रही हैं तो सबसे पहले उनके बारे में यह जाने कि पहले से कोई है वहां या नहीं है। पहले उन कंपनी में संपर्क करें, पुरुषों की तरह नहीं है। अगर कोई पुरुष जाकर के विदेशों में फंस रहा है तो खुद भी निकल सकता है, या फिर उनके साथ में ज्यादातर मारपीट या ज्यादा काम कराया जा सकता है, या ज्यादातर भारतीयों को साइबर फ्रॉड कराया जा रहा है। लेकिन महिलाओं को ले जाकर के वहां कुछ एजेंट बेच दे रहे हैं, जहां पर उनसे देह व्यापार कराया जा रहा है और उनसे जबरदस्ती कराया जा रहा है। इस मामले में अब तक कई एजेंटों के खिलाफ में मामला दर्ज भी हो चुका है और कई की अभी खोजबीन जारी है। लेकिन अगर महिलाओं को नौकरी के लिए भेजने वाले हैं तो पहले उस कंपनी के बारे में पता करें और वहां पता करें कि ऑलरेडी पहले से महिलाएं हैं या नहीं। अगर उनसे संपर्क में हो तो ही भेजें, नहीं तो बिल्कुल ना भेजें।